आज हम नान बना रहे हैं जिसके लिए हमें मैदा चाहिए दो कप दूद आदा कप पानी आदा कप जिनको हमने मिक्स कर लिया है अंडा एक गतत जिसको हमने अच्छी तरह से खेंट लेना है सैसमी सीट 1 टेबल स्पून interacting oil 2 टेबल स्पून powder में 1 टेबल स्पून भर कर नमक 1 टीस्पून chili 1 टीस्पून yeast 1 टीस्पून baking powder 143 टीस्पून अब हमने नान का आठा गूनना है, सबसे पहले हमने मैदा डाल देना है तो कप, आप चाहें तो मैदे को छान ले, इसके अंदर हमने पौडर मिल्क डालना है, एक टेबल स्पून भर कर, नमक एक टी स्पून, चीनी एक टी स्पून, इस्ट एक टी स्पून, बेकिंग पौड और 1 फोर्थ टीस्पून, इन सारी चीजों को हमने अची तरह से मिक्स करना है, अब हमने मैदे और ड्राई सारी चीजों को अची तरह से मिक्स करना है एक मिनट के लिए, अब हमने इसमें अंडा डालना है, थोड़ा सांडा हमने बचा लेना है नान के उपर लगाने के लिए, और इसमें कुकिंग ओयल डालेंगे आधा, आधा हमने बचा लेना है, दूद और पानी को हमने मिक्स किया है, आधा कब दूद, आधा कब पानी लेकर इनको हमने हलका हलका गरम कर लिया है, गरम, पानी और दूद के साथ हमने आटे को गूनना है, यह हमने थोड़ा थोड़ा डालते जाना है और आटे को गूनना है, जितना भी दूद और पानी की जरूरत हो उतना ही डालिए आटे को हमने सोप बनाना है जाटे को हमें मेशीन के साथ बूंद लिया है बिलकुल आम रोटी की तरह ही है बहुत जादे नरम भी ना करें और शarta ही दरम्यानाissa हो अब हमनेिस इसे उपर थोड़ा थोड़ा कुकिंग ओई लगा देना है कुखिज अ लगाकर फिर हमने एक पेपर टावल गीला कर लेना है और इसके उपर डालदेना है या आप कोई कपड़ा घीला कर लें, इसके उपर डाल कर सारी साइडों से दबा दें, हलका हलका, इसको थोड़ा धीला ही छोड़ें, अभी ये फूलेगा, नान का आटा हमने चार से पांच खेंटे तक गूंद कर रखा है, अब ये पूरी तरह फूल चुका है, डबल हो गय है, आपने थोड़ा नरम ही आटा गूनना है, अगर सफ्त होगा तो फिर आटा से इसे खूलेगा नहीं, ज्यादा टाइम आप रात को आटा गूंदे और अगले दिन बनाएं तो ज्यादा अच्छे बनेंगे, इसलिए हमने चार से पांच गहंते तक रखा है, या आप सु आटों पर मेता लगा कर फेड़े बना लेने हैं, यह आपकी मर्जी आप जितना मर्जी बड़ा बना लें, या मीडियम साइज कर बनाएं या छोटा, अब हमने सारे पेड़े इसी तरह ट्रे में रख देने हैं बना के, पेड़े हमने बना लिए हैं, अब हमने इसके उपर पेपर टावल दे देना है, दस मिनट के लिए हमने पेड़ों को इसी तरह से रखना है, फिर हमने बेल कर नान को पकाना है, पेड़े बना कर दस मिनट के लिए हमने रख दिये थे अब हमने बेल लेना है थोड़ा सा हाथों की मदद से बड़ा कर लेंगे नान को हमने मीडियम साइज का बेल लेना है बिल्कुल स्टिकी बिल्कुल लास्टर की तरह है आटा साथ ही हमने तवे को गरम कर लेना है और ओवन को गरम कर लेना है 500 डिग्री पर या जितना भी तेज हो फुल गरम कर ले तवे को हमने गरम कर लिया है अब हमने नान को तवे पर डाल देना है सिरफ एक साइड से हमने थोड़ी देर के लिए पकाना है जब उपर बबल आजें फिर हमने इसको उठा लेना है अब हमने बेकिंग ट्रे में हल्का हल्का कुकिंग ओई लगा देना है ये बटर लगा देना है इसके उपर हमने नान को रख देना है अब हमने ब्रश की मदद से अंडा लगाना है उपर सारे नान के उपर अंडा लगा देना है अब हमने इसके उपर सैसमी सीट डाल देने है थोड़े थोड़े अब नान को हमने बेक करना है यह हमने ओवन टोस्टर लिया है इसको हमने 500 डिग्री पर करम कर लिया है नान को हमने 5-6 मिनट तक कुख करना है आप देखते रहें जब उपर से कुख होने लग जाए तब तक हमने इसको पकाना है नान हमारा रैडी हो गया है अब हमने इसको निकाल लेना है इसके उपर हमने बटर लगा देना है बटर लगाकर इसको किसी कपड़े से डाम दें उससे यह के नान जहें यह बहुत नरम रहेंगे नान हमारा चार से पांच से यह इनख में तयार हो गया है यह देखिए, पूरी तरह से फूल कर निकला है, बहुत ही खुपसुरत और मज़ेदार मान ट्रैडी है, इसके उपर हमने बटर लगा देना है, इस नान पर हमने अंदा नहीं लगाना, एक साइड से हमने तवे पर पका लिया है, हलकी आग पर, इसके उपर हमने हलका हलका पानी लगा देना है, यह आपकी मर्जी है, आप चाहे अंदे वाले बनाएं या इसके उपर पानी लगा कर ओवन में रखें, जो भी आप लाइक करें, दोनों तरह से ही मज़ेदार नान तैयार हो जाते हैं, इस नान को हमने अंडे के बगयर पकाया है, पानी लगा कर अब हमने इस पर हलका बटर लगा देना है, नान हमारे रैडी हैं, हम आपको तोड़ कर दिखाते हैं, बहुत ही सॉफ्ट, यह पीछे वाली साइड है, जो कि हमने तवे पर पकाई है, हलकी आग पर, यह आगे वाली साइड है, बहुत ही नरम और अंदर से पूरी तरफ खूले हुए, अगर आपकी कोई फर्माईश है, तो आप मेरे फेस्बुक पर मैसिज करें, या इस वीडियो पर कॉमेंट्स करें, मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें, अगर आपको यह रैस्पी पसंद आए, तो थम्स आप दें, थेंक यू, अलाह आफेज, झाल, या गिहाँ है, अगर आपकी।